तो दोस्तों, अब IPL 2024 की तैयारियों में सभी टीमें जुट चुकी हैं और IPL 2024 से पहले कुछ ऐसे बड़े प्लेयर्स हैं जिनको टीमें कंफर्म रिलीज करने वाली हैं। तो ऐसे में कौन से वो आठ बड़े प्लेयर्स हैं जिनको टीमें रिलीज कर देंगी, मैं उन खिलाड़ियों के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों, आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जो प्लेयर हैं दिनेश कार्तिक। दिनेश कार्तिक जो कि एक बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज है, पिछले दो सालों से रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के लिए खेले, लेकिन IPL 2023 में दिनेश कार्तिक का प्रदर्शन उतना ज्यादा बेहतरीन नहीं रहा था और ये पूरी तरह से फ्लॉप साबित होते। तो ऐसे में दिनेश कार्तिक को रॉयल चैलेंजर बेंगलोर IPL 2024 से पहले रिलीज कर देगी। वहीं दूसरे जो प्लेयर हैं अमित मिश्रा। अमित मिश्रा जो कि एक बेहतरीन स्पिनर गेंदबाज है और काफी अच्छा प्रदर्शन IPL 2023 में इनका रहा था, लेकिन लगातार इनकी इंजरी रही थी। तो ऐसे में अमित मिश्रा को लखनऊ सुपर जायंट्स IPL 2024 से पहले रिलीज कर सकती है। वहीं तीसरे जो प्लेयर हैं उमेश यादव। उमेश यादव कमबैक IPL 2022 में किए थे, लेकिन IPL 2023 में उमेश यादव पूरी तरह से फ्लॉप रहे थे और इनका प्रदर्शन उतना ज्यादा अच्छा नहीं रहा था। तो ऐसे में उमेश यादव को कोलकाता नाइट जो है कंफर्म रिलीज कर सकती है। वहीं चौथे जो प्लेयर हैं सिद्धांत कौल। सिद्धांत कौल पिछले दो सालों से रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम है और इन्हें मात्र दो से चार मैच में खेलने का ही मौका मिला और सिद्धांत कौल उतना बेहतरीन प्रदर्शन नहीं कर पाए थे। तो ऐसे में IPL 2024 के ऑक्शन से पहले सिद्धांत कौल जो है रिलीज हो सकते हैं। वहीं पांचवें जो प्लेयर हैं प्रदीप सागवान। प्रदीप सागवान जो कि एक बेहतरीन तेज गेंदबाज है, गुजरात टाइटंस के बेहतरीन गेंदबाजों में शुमार होते हैं, लेकिन इनका प्रदर्शन लगातार उतना बेहतरीन नहीं रहा और इन्हें कुछ ही मैचों में खेलने का मौका मिला था। तो ऐसे में प्रदीप सागवान को जो है गुजरात टाइटंस रिलीज करने वाली है। वहीं छठे जो प्लेयर हैं क्रिस जॉर्डन, जो कि रिप्लेसमेंट प्लेयर के तौर पर IPL 2023 में शामिल होते, लेकिन क्रिस जॉर्डन का प्रदर्शन उतना ज्यादा अच्छा नहीं रहा था और ये काफी महंगे लगातार साबित तो हो रहे थे। तो ऐसे में क्रिस जॉर्डन को मुंबई इंडियंस जो है कंफर्म रिलीज करने वाली है। वहीं अगले जो प्लेयर हैं डेविड वाइज। डेविड वाइज जो कि कोलकाता नाइट के बेहतरीन ऑलराउंडरों में शुमार है। डेविड वाइज को मात्र कुछ ही मैचों में खेलने का मौका मिला था और उन मैचों में उन इस खिलाड़ी ने उतना अच्छा प्रदर्शन भी नहीं किया था। तो ऐसे में कोलकाता नाइट और डेविड वाइज को कंफर्म रिलीज करने वाली है। वहीं आठवें जो प्लेयर है टीम साउथी।
टीम साउथी भी कोलकाता नाइट्स के बेहतरीन गेंदबाजों में शुमार होते हैं और टीम साउथी को IPL 2023 में उतना खेलने का मौका नहीं मिला था क्योंकि काफ़ी महँगे लगातार साबित हो रहे थे। तो ऐसे में टीम साउथी को कोलकाता नाइट जो है IPL 2024 से ऑप्शन से पहले रिलीज़ कर सकती है। तो दोस्तों, ये रहे कुछ बड़े प्लेयर्स जिनको IPL 2024 के ऑप्शन से पहले टीमें रिलीज़ कर सकती है। वैसे आपको क्या लगता है इनमें से किस प्लेयर को टीम को रिलीज़ नहीं करना चाहिए? comment करके ज़रूर बताएँ। इन इन आठ खिलाड़ियों में से आपका फेवरेट खिलाड़ी कौन सा वो भी आप हमें comment करके बता सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.